Hello everyone, welcome to scoreshala. आज हम देखने जा रहे हैं class 9 Geography का chapter physical features of India, और जो टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है division of northern plains. तो नॉर्दर्न प्लेन्स को हमने previous video में कवर कर लिया है, आज हम देखेंगे इसके डिविजन्स को। तो चलो देखते हैं इसके डिविजन्स को। According to the various relief features the northern plains can be divided into four regions. तो सर हम नॉर्दर्न प्लेन को फोर रीजन्स में डिवाइड कर सकते हैं। मतलब हम देखते हैं कि अगर नॉर्दर्न प्लेन ऐसा है तो इस नॉर्दर्न प्लेन को हम वन, टू, थ्री और फोर रीजन्स में हम क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं according to their formation, according to their features. The Bhabar belt, तो भाबर कहाँ स्टार्टिंग में होता है शुरू। The Bhabar belt, the Bhabar is that narrow belt is in plain which is covered with the pebbles and lies along with the foothills of Shivaliks from the Indus to the Teesta. तो सर जो भाबर बेल्ट है, भाबर बेल्ट कहाँ हमें देखने को मिलता है? भाबर बेल्ट हमें देखने को मिलता है इंडस से तीस्ता के बीच में शिवालिक्स माउंटेन्स के ऊपर। और ये जो भाबर होता है, जो ये भाबर बेल्ट है ना, ये बहुत ही ज्यादा नैरो है और साथ ही साथ ये कवर करता है अपने साथ पेबल्स को। मतलब इसमें हमें क्या देखने को मिलते हैं, पेबल्स देखने को मिलते हैं। तो बेसिक भाबर का यही है। अगर आपको इस पूरे टॉपिक को समझना है तो इसका सिर्फ आइडिया इतना ही है कि सर नॉर्दर्न प्लेन है, डिवाइड हो रखा है, स्टार्टिंग के अंदर जो पेबल्स मिलते हैं, स्टार्टिंग में क्या मिलते हैं हमें, पेबल्स मिलते हैं। कहां से कहां तक फॉर्मेशन है, इंडस से तीस्ता तक का इसका फॉर्मेशन है। साथ ही साथ हमें क्या देखने को मिलता है, एक नैरो बेल्ट हमें देखने को मिलता है। This belt is let down by the numerous stream descending down the hill. इसके साथ साथ यहाँ पे कई सारे न्यूमरस स्ट्रीम जो है इस हिल से नीचे जाते हुए दिखते हैं, क्योंकि हमने देखा है कि जो शिवालिक जो है ना, शिवालिक्स के पास में हमें क्या देखने को मिलते हैं, शिवालिक्स के पास में हमें कई सारी स्ट्रीम्स देखने को मिलती है कि डिसेंडिंग डाउन द हिल्स, मतलब हमें कई सारी स्ट्रीम्स यहाँ से देखने को मिल सकती है। All the streams disappear at the Bhabar belt, और कई सारी जो स्ट्रीम्स होती है वो डिसअपियर हो जाती है भाबर बेल्ट के अंदर। तो सर जब भाबर बेल्ट के अंदर वो डिसअपियर हो जाती है तो फिर वो वापस कहाँ रिक्रिएट होती है, रीमर्ज कहाँ से होती है, तो वो होती है सर तराई बेल्ट के अंदर। It lies next to the Bhabar region and is compose of the newer alluvium. तो सर ये जो भाबर बेल्ट है ना, उसके खत्म होते ही कौन सी बेल्ट शुरू हो जाती है, तराई बेल्ट शुरू हो जाती है। और सर तराई बेल्ट जो होती है वो किससे कंपोज होती है, वो सर अलूवियम से कंपोज होती है, मतलब सर अलूवियल सॉइल की बात की जा रही है। This plains are formed due to the re-emergence of rivers and thus recreating a wet. तो इसके कारण क्या होता है कि ये फॉर्म करती है एक ऐसा रीजन, एक ऐसा रिक्रिएशन ये फॉर्म करती है जो रीजन बहुत ज्यादा वेट होता है, और रीजन के अंदर बहुत ज्यादा वेट होने के कारण वहां पे स्वैम्प्स बन जाते हैं, मार्शी रीजन वो बन जाता है, जिसको किस नाम से जाना जाता है, तराई नाम से जाना जाता है। तो भाबर में हमें क्या देखने को मिलता है, पेबल देखने को मिलता है, पर जो भाबर है वो भाबर में ही खत्म हो जाता है, उसके बाद तराई में हमें वापस से रिवर्स देखने को मिलती है। बाकी जो रिवर्स है वो भाबर में खत्म हो चुकी है, ऐसे में तराई में हमें वापस से रिवर्स देखने को मिलती है। जैसे ही रिवर्स हमें तराई में देखने को मिलती है तो सर वो वापस रिक्रिएट होती है, रिक्रिएट होने के साथ रीमर्ज होती है और साथ ही साथ वो स्वैम्प और मार्श रीजन्स को वहां पे बनाती है। It was thickly forested regional full of wild life. तो सर ये एक थिकली फॉरेस्ट है, मतलब यहाँ पे जो फॉरेस्ट है वो बहुत ज्यादा थिक है, साथ ही साथ यहाँ पे हमें डाइवर्सिटी देखने को मिलती है वाइल्ड लाइफ की। But now the forest have been clear to create agriculture land and to settle immigrants from the Pakistan after partition. तो ये देखा गया कि सर जो ये तराई बेल्ट है ना, इस तराई बेल्ट को क्या कर दिया गया, क्लियर कर दिया गया, यहाँ के फॉरेस्ट को क्लियर कर दिया गया ताकि सर हम है ना एग्रीकल्चर लैंड को वहाँ पे बता सके और साथ ही साथ जो माइग्रेंट्स जो कहाँ से हमें मिले थे, जो हमें पाकिस्तान से पार्टीशन के टाइम पे मिले थे, उनको भी सेटल करने के लिए इस तराई बेल्ट को, इस तराई रीजन को क्या किया गया है, क्लियर किया गया है। अब हम बात कर लेते हैं तराई रीजन जब खत्म हो जाता है तो शुरुआत हो जाती है भांगर बेल्ट की। तो सर अब हम भांगर बेल्ट को देखते हैं। It is form from the older alluvium. तो सर ये किससे फॉर्म होती है, ओल्डर अलूवियम, मतलब ओल्डर अलूवियल सॉइल होती है उससे ये फॉर्म होती है। They lie above the flood plains of the rivers and present at a terrace like a feature. तो ये क्या होती है, एक फ्लड प्लेन्स ऐसे बनाती है जो कैसे लगते हैं, जो टेरेस जैसे लगते हैं हमें, ऐसा ये फीचर लगता है कि सर इसने क्या बना दिया, एक टेरेस बना दिया है। किसने, भांगर ने। This plains are found far from the river basin. तो सर ये जो प्लेन होता है ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, ये रिवर बेसिन से हमें थोड़ा दूर देखने को मिलता है। The soil in this region contains calcareous deposits locally known as the kankar which is less fertile. तो सर इस रीजन के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है, कंकर देखने को मिलता है, जिसके कारण ये जो रीजन है, ये जो अलूवियल सॉइल है, ये कैसा हो जाता है, बहुत ही ज्यादा ये लेस फर्टाइल हो जाता है। तो हमें ये समझ में आ चुका है कि सर जो हमारा ये सेकंड जो बेल्ट है, जो भांगर बेल्ट है ना, उसकी शुरुआत जो कैसी होती है, एक टेरेस लाइक होती है, मतलब ये जो इसका फॉर्मेशन जो होता है वो एक टेरेस लाइक स्ट्रक्चर होता है और टेरेस लाइक स्ट्रक्चर होने के कारण ही हम ये देखते हैं कि यहाँ पे हमें कंकर देखने को मिलते हैं और ये जो कंकड़ होते हैं ये ओवरऑल जो सॉइल सिस्टम होता है इसे बहुत ही ज्यादा इनफर्टाइल कर देते हैं, मतलब फर्टाइल नहीं हो पाते। द खादर बेल्ट। अब हम बात करते हैं खादर बेल्ट की। खादर बेल्ट कैसा सिस्टम है, एक न्यूअर और यंगर डिपॉजिट का सिस्टम है। Flood plains are called khadar. तो सर ये जो खादर है वो न्यूअर और यंगर डिपॉजिट है, साथ ही साथ they are renewed almost every year और ये हर साल क्या होता है, रिन्यू होता है। So they are very fertile and ideal for the intensive agriculture. तो इसी के कारण बहुत ज्यादा फर्टाइल होता है और साथ ही साथ ये एक आइडल इंटेंसिव एग्रीकल्चर का क्या हो सकता है, सिंबल भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आइडली बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव यहाँ पे एग्रीकल्चर किया जाता है। तो बच्चों आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.